अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम मोहम्मद shoaib khan है और आज की इस वीडियो में मैंने आपको कोई स्ट्रेटजी वगैरह नहीं सिखानी। इसमें सिर्फ मैंने ये बताना है कि आप अपना ऑर्डर किस तरह से एग्जीक्यूट कर सकते हैं, क्योंकि कुछ हमारे साथ न्यूबीज़ हैं जिनको बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है कि भाई वो ऑर्डर कैसे एग्जीक्यूट करते हैं। यहाँ तक कि जब हम अपना सिग्नल्स भी पोस्ट करते हैं, भले अपने वीआईपी ग्रुप में या डिस्कशन ग्रुप में, तो बहुत सारे लोगों के हमारे पास प्राइवेट में मैसेजेस आए कि भाई हमें समझ नहीं आ रही कि Pending Order किस तरह से लगाते हैं, करंट मार्केट प्राइस से किस तरह से हम अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हैं और Trailing Stop क्या चीज़ है। तो गाइस ये सारी चीज़ें बहुत इजी हैं, बहुत इफेक्टिव हैं, बहुत इससे हमें प्रॉफिट होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको वही सारी चीज़ें सिखाऊंगा। सो गाइस ये हमारी वेबसाइट है fxforever.com। आप यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि एक forex ट्रेडर को चाहिए होती हैं। यहाँ पर forex सिग्नल्स भी हैं और अगर मज़ीद आप forex सिग्नल्स चाहते हैं तो आप हमारे इस forex सिग्नल्स वाली कैटेगरी को विज़िट करें। यहाँ पर हमारे क्लोज पोजीशंस भी हैं कि हमारी एक्यूरेसी कितनी है, हमारे last week last month results क्या हैं, वो सारे भी आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा गाइस ये हमारा यूट्यूब का चैनल है, आप इसको लाजमी सब्सक्राइब रखें क्योंकि हमारी सारी वीडियो, सारी ट्रेनिंग सब कुछ यहीं पर अपलोड होती है। इसके अलावा गाइज़ ये हमारी वीडियो है fxforever.com performance 100 subscriber crossed. तो गाइज़ ये सब आप लोगों की वजह से है। Thank you so much guys कि आप हमारे साथ रहे, हमें Support किया, हमारी वीडियोस पे आपने कमेंट किया, हमें बहुत सारा मोटिवेट किया। तो गाइज़ यहाँ पर भी आप लाजमी इस वीडियो को वॉच करें और हमें अपना फीडबैक दीजिए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। सो गाइज़ ये हमारा MT4 है और इस पर सिंपल सा हमने टेम्पलेट ओपन किया हुआ है और यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक चीज़ लगाई है बाय और सेल। इसके ज़रिए गाइस ऑर्डर एग्जीक्यूट होता है। अगर आपने सेल करना है, यहाँ पर आपने जस्ट अपना लॉट साइज़ बताना है कि आपने क्या लॉट साइज़ रखना है। यहाँ पर लॉट साइज़ आपने सेट करा और यहाँ पर सेल पे क्लिक करेंगे तो ये वाला जो पेयर है USD CAD का, ये सेल हो जाएगा। और अगर यहाँ पर आप बाय पे क्लिक करेंगे तो बाय हो जाएगा। अब आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के पास ये ऑप्शन ही नहीं आ रहा होगा कि बाय और सेल का। वैसे आप ऑर्डर एग्जीक्यूट या न्यू ऑर्डर पे क्लिक करके भी कर सकते हैं, ये देखें यहाँ से भी हो जाएगा, लेकिन ये जो है शॉर्टकट है, यानी कि एट the same time जैसे ही हम सिग्नल देते हैं आप यहाँ से बाय और सेल कर सकते हैं। बाकी बाद में अपना टीपी और एसएल सेट कर देगा। वैसे ये शॉर्टकट है अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट करने का। अब बहुत सारे आप में से ऐसे लोग होंगे जिनके पास ये ऑप्शन नहीं आ रहा होगा, तो वो काइंडली अपने चार्ट पर राइट क्लिक करें और यहाँ पर वन क्लिक ट्रेडिंग लिखा होगा। मैंने इसको इनेबल किया हुआ है, आपके पास ये बाय डिफ़ॉल्ट डिसेबल होता है, आपने यहाँ से इसको इनेबल करना है, ठीक है। अभी देखिए मैंने डिसेबल करा, वो वहाँ से हाइड हो गया। अब जब मैं दोबारा राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पर वन क्लिक ट्रेडिंग पे जाऊँगा, यहाँ जैसे क्लिक करूँगा मेरे पास ये देखिए दोबारा से आ गया। अब कुछ लोग आप में से ऐसे भी होंगे जब वो राइट क्लिक कर रहे होंगे उनके पास ये वन क्लिक ट्रेडिंग लिखा हुआ ही नहीं आ रहा होगा, मतलब कि ट्रेडिंग आ रहा होगा, डेप्थ ऑफ मार्केट आ रही होगी, इंडिकेटर लिस्ट, ऑब्जेक्ट लिस्ट, सब कुछ ऐसा होगा, बस ये ऑप्शन नहीं होगा। तो वो हज़रात अपने इस टूल्स की कैटेगरी पे क्लिक करें और यहाँ से ऑप्शंस में चले जाए, ठीक है। पहले टूल्स में जाना है और उसके बाद इस ड्रॉप डाउन मेन्यू में आपने ऑप्शंस सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखें आपके पास एक ऑप्शन है यहाँ पर ट्रेड के नाम से, इस ट्रेड पे क्लिक करें और यहाँ पर नीचे देखें वन क्लिक ट्रेडिंग, इसको आप टिक करके यहाँ I accept कर दें, ओके करें और यहाँ पे देख लेंगे टिक हुआ हुआ और यहाँ पर ओके कर दें। तो फिर आपके पास राइट क्लिक करने पे वन क्लिक ट्रेडिंग आ जाएगा और उस पर इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये चीज़ यहाँ पे शो हो जाएगी। अब देखते हैं कि हमारे सिग्नल्स किस तरह से फॉलो करते हैं। तो मैं ज़रा अपना व्हाट्सएप आपको ऑन करके दिखा देता हूँ, हमारे वीआईपी ग्रुप में जो हम सिग्नल देते हैं। सो गाइस, ये हमारा व्हाट्सएप का ग्रुप है, हमारा FxForever क्लाइंट्स, ये हमारा वीआईपी ग्रुप है। जो भी लोग हमारे आईबी में अकाउंट बनाते हैं, उस पर डिपॉजिट करके काम करते हैं, तो हम उसको अपने वीआईपी ग्रुप में ऐड कर देते हैं, जिधर उन्हें प्रिडिक्शंस दी जाती है, उनके अकाउंट की स्पेशल केयर की जाती है, उनको गिफ्ट्स दिए जाते हैं, लाइक कैशबैक रिबेट दिया जाता है, टी शर्ट दिया जाता है। इसके अलावा उनका हेल्प Support बहुत अच्छा होता है, इंस्टेंट उनको रिस्पॉन्स दिया जाता है। और इसके अलावा यहाँ पर मंथली जो है हज़ार से लेकर दो हज़ार ग्रीन पिप्स सिग्नल दिए जाते हैं। तो अब यहाँ पर देखें, ये हमारी ग्रुप एडमिन है सदीका नौरीन, इन्होंने कुछ सिग्नल्स दिए हुए हैं यहाँ पर। अब हम पहले इस सिग्नल्स को फॉलो कर लेते हैं। देखें, ये Pending Order नहीं है, दो तरह के सिग्नल होते हैं। एक हम देते हैं करंट मार्केट प्राइस से आप ऑर्डर एग्जीक्यूट कर लें, और एक हम देते हैं Pending Order. तो ये जो हमने सिग्नल दिया हुआ है यूएसडी कैड का, यहाँ पर देखें कहीं भी इसके आगे Pending Order नहीं लिखा हुआ, ठीक है, ना ही सेल स्टॉप लिखा हुआ है, ना ही सेल लिमिट लिखा हुआ है, ना ही बाय स्टॉप या बाय लिमिट, कुछ भी नहीं है। यहाँ पर सिर्फ यूएसडी कैड लिखा हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि ये कोई Pending Order नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यूएसडी कैड। अब सबसे पहले आपने अपना MT4 ऑन करना है और यहाँ पर मार्केट वॉच में चले जाना है। अब इस मार्केट वॉच में आपने फाइंड करना है कि यूएसडी कैड किधर है। ये देखें, ये रहा यूएसडी कैड। आप यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, इस चार्ट विंडो पे क्लिक करें, आपके पास यूएसडी कैड का चार्ट ये ओपन हो गया। अब मैं इस पर अपना टेम्पलेट लगा लेता हूँ। ये टेम्पलेट भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, fxf एनालिसिस के नाम से, या मैंने एक टेम्पलेट सेट किया हुआ है। अब ये देखिए मेरे पास कौन सा चार्ट ओपन है, यूएसडी कैड का। इस पर टाइम फ्रेम जो सा भी हो, आपको यहाँ पे छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप मार्केट को एनालाइज नहीं कर रहे, आप हमारी एनालाइज की हुई मार्केट पर अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट कर रहे हैं, यानी कि आप हमारे सिग्नल्स को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ज़रूरत नहीं कि आप टाइम फ्रेम अपना सेलेक्ट करें, जो सभी बाय डिफॉल्ट है, बाय डिफॉल्ट एच वन आ जाता है, तो आप इसको एच वन पर रहने दें। अब देखें यहाँ पर हमने क्या कहा था, यूएसडी कैड का पेयर ओपन करो, ठीक है। आपने यहाँ पे अपना यूएसडी कैड का पेयर ओपन कर लिया। अब दोबारा व्हाट्सएप ग्रुप में चलते हैं, देखते हैं कि और हमने क्या कहा था। अब हमने कहा है कि भाई बाय होगा, ठीक है, बाय करना है इस प्राइस से, यानी कि जब हमने सिग्नल दिया था तो उस वक्त ये प्राइस चल रही थी, तो हमने कहा कि यहाँ से यूएसडी कैड का पेयर बाय कर लो। अब हमने बाय करना है, सही है। बाकी अब टीपी और एसएल को छोड़ दें, अभी आपने बाय करना है। अब आप टर्मिनल में गए, यहाँ पर देखें वन क्लिक ट्रेडिंग हमारे पास नहीं आ रहा, तो इसका मैंने क्या वे बताया था कि राइट क्लिक करें चार्ट पर और यहाँ पे वन क्लिक ट्रेडिंग पे क्लिक कर दें। अब हमने क्या कहा था, बाय करने। अब यहाँ पे आपने लॉट साइज़ रखना है, ये आपके मनी मैनेजमेंट के ऊपर होता है। अब ये जो मेरा अकाउंट है ये थ्री थाउजेंड डॉलर का है, मैं इस पर चाहूँ तो जितने भी लॉट्स रख सकता हूँ क्योंकि बड़ी इन्वेस्टमेंट है, लेकिन मैं यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टेन रख लेता हूँ, ठीक है। अब एडमिन ने क्या कहा था ग्रुप में कि आपने बाय करना है यूएसडी कैड। आपने यहाँ पे अपनी लॉट साइज़ रखी मनी मैनेजमेंट के मुताबिक, उसके बाद आपने यहाँ पे बाय पे क्लिक कर दिया। अब मैं फर्स्ट टाइम इस अकाउंट पे ऑर्डर एग्जीक्यूट कर रहा हूँ तो ये मुझसे I accept क्या कहेगा, लेकिन सिर्फ फर्स्ट टाइम पूछता है। मैंने ओके कर दिया। अब देखिए यहाँ पे मैंने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पॉइंट टेन मेरी यहाँ पे लॉट साइज़ है।
और अब मैं यहाँ पे बाय पे क्लिक करूँगा तो मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। मैं आपको टर्मिनल विंडो भी ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखें, ये रहा मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है। U S D CAD buy किया हुआ है, साइज़ यानी लॉट साइज़ मेरी 0.10 है और ये यहाँ पे प्रॉफिट या लॉस जो भी होगा वो मेंशन हो रहा है। अब आगे देखते हैं कि और हमने सिग्नल पे क्या बोला है। हमने सिग्नल पे कहा है कि भाई आपका टीपी, टीपी का मतलब होता है Take Profit, ठीक है। आपने Take Profit ये रखना है और एसएल यानी स्टॉप लॉस, और आपने स्टॉप लॉस अपना ये प्राइस रखनी है। तो अब ये देखें टीपी जो है हमने यहाँ से कॉपी करा, ठीक है। आप खुद से ना लिखा करें, कोशिश क्या करें कि आप कॉपी करें ताकि एक ज़रा से मिस्टेक ना हो। यहाँ से हमने कॉपी करा, अपने MT4 ओपन करा। अब Take Profit और स्टॉप लॉस लगाने के लिए हमें ज़रूरत है कि हम इस पोजीशन पे क्लिक करें और राइट क्लिक करें और यहाँ पर हम चले जाएँ मॉडिफाई और डिलीट ऑर्डर पे, ठीक है। दोबारा देखिए, यहाँ पर ऑर्डर पे राइट क्लिक किया और यहाँ पर हम चले गए मॉडिफाई और डिलीट ऑर्डर पे। अब हमारे पास ये कुछ चीज़ें पूछ रहा है। यहाँ पर देखें क्या आ रहा है, स्टॉप लॉस, और यहाँ पे देखें क्या आ रहा है, Take Profit. अच्छा, अब देखें आपने हम हमने वहाँ से Take Profit की प्राइस कॉपी की थी, अब आपने यहाँ पर अपना Take Profit पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब हम गए अपना स्टॉप लॉस का प्रॉफिट प्राइस जानने। अब ये देखें हमारा स्टॉप लॉस की प्राइस ये है, हमने इसको कॉपी किया, टर्मिनल ओपन किया और अपने इस स्टॉप लॉस की फील्ड में इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। ये हमारा स्टॉप लॉस हो गया, ये हमारा Take Profit हो गया। अब आपने यहाँ पर क्लिक करना है, जो ब्लू कलर का आपके पास बटन आ रहा है मॉडिफाई का, मॉडिफाई यानी आपका ऑर्डर नंबर ये बाई 0.10 USD CAD SL और TP, यहाँ से आपने कंफर्म करा कि सही प्राइस आई है, उसके बाद आपने यहाँ पे क्लिक कर दिया। अब देखें यहाँ पर आपकी ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया है। ये वैसे ओल्ड सिग्नल है, लेकिन मैंने अभी आपको सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मैंने यहाँ पर ये ऑर्डर एग्जीक्यूट करा है। अब ये देखें, ये बेसिकली एस एल और टी पी होती क्या है, आपने लगा तो दिया हमारे कहने पे, लेकिन ये होता क्या है ये भी समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब ये देखें यहाँ से आपने अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट करा, ये देखें यहाँ पर शो कर रहा होता है लेफ्ट हैंड पे कि ऑर्डर नंबर ये है, बाई किया हुआ है 0.10 लॉट के साथ। ये जो लाइन आ रही है ये मतलब है कि आपने यहाँ से एंट्री ली है। अब यहाँ पर देखें ये Take Profit है और ये स्टॉप लॉस की लाइन है। अब इससे होगा क्या, इससे ये होगा कि आपकी पोजीशन चल रही है यहाँ से, यानी आपने एंट्री ली हुई है इस लेवल से। अब जैसे ही पोजीशन आपके फेवर में जाएगी, क्योंकि आपने बाय किया हुआ है, ये बात तो आपको पता होगी कि जब भी आप बाय करते हैं तो मार्केट के ऊपर जाने पे आपको फ़ायदा होता है और नीचे आने पे नुकसान होता है, ठीक है। लेकिन यही अगर आपने सेल किया हो मार्केट को, तो मार्केट जितना नीचे आएगी आपको उतना प्रॉफिट होगा और जितना ऊपर जाएगी आपको उतना ज़्यादा नुकसान होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब हमने Take Profit और स्टॉप लॉस इसलिए लगवाया है क्योंकि हमारी प्रिडिक्शन के मुताबिक मार्केट जब इस प्राइस तक जाएगी, ये जो रेड लाइन जिस प्राइस पे हमने ड्रॉ की है, यानी इस प्राइस पे जब मार्केट जाएगी तो आपकी पोजीशन ऑटोमेटिक क्लोज हो जानी चाहिए, क्योंकि हमारी प्रिडिक्शन के मुताबिक मार्केट ने यहाँ तक होपफुली जाना है, ठीक है।
हंड्रेड परसेंट तो हम नहीं कहते, लेकिन ये कि हमारी जो प्रिडिक्शन के मुताबिक मार्केट ने यहाँ तक जाना है, तो हमने इसलिए कहा कि आप यहाँ तक अपना Take Profit रख लें कि मार्केट जब यहाँ तक जाए तो ऑटोमेटिक आपकी पोजीशन क्लोज़ हो जाए, और अगर मार्केट आपके इतना अगेंस्ट चले जाए तो आपकी पोजीशन ऑटोमेटिक क्लोज़ हो जाए और आपको मज़ीद और लॉस ना हो, क्योंकि भले मार्केट जितना नीचे जाते रहे मगर आपको और ज़्यादा नुकसान ना हो। इसलिए हमने यहाँ पर एक लेवल रखवा दिया है कि ये मैक्सिमम लेवल है, इतना आपको नुकसान हो जाए तो इससे ज़्यादा और आपको लॉस नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि समटाइम ऐसा भी होता है कि पोजीशन Take Profit तक तो जाती है, लेकिन पहले वो थोड़ा नखरे दिखाती है, थोड़ा डाउन आती है, थोड़ा डाउन आती है, उसके बाद अप चली जाती है। तो इस वजह से हम अपनी प्रिडिक्शन के मुताबिक एक जो है एक ठीक लिहाज से जो हम स्टॉप लॉस अपना फाइंड करते हैं और वो प्राइस आपको बता देते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया भाई करंट मार्केट से एग्जीक्यूट करना ऑर्डर, सही है, ये तो आपको पता चल गया। लेकिन जब हम Pending Order देते हैं तो Pending Order आपने किस तरह से लगाना है। अब हम दोबारा व्हाट्सएप ऑन करते हैं, यहाँ पर देखते हैं कि यार वीआईपी ग्रुप में सदीका नौरीन ने और हमें क्या बताया है। यहाँ पर देखें, ये जो हमने यूएसडी कैट का दिया था ये हमने क्लोज़ करवा दी थी मैनुअली सिक्सटी पिप्स प्रॉफिट पे। अच्छा, G B P U S D sell stop, अब ये देखें आपके पास सेल स्टॉप लिखा हो या सेल लिमिट लिखा हो पेयर के आगे, या आपके पास बाय स्टॉप लिखा हो या बाय लिमिट लिखा हो, तो इसका मतलब ये है कि भाई ये Pending Order है, ठीक है। अब ये देखें यहाँ पर इसके आगे कुछ नहीं लिखा था, तो इसका मतलब था कि ये एक्टिव पोजीशन है, आप अभी करंट मार्केट की जो प्राइस चल रही है वहीं से अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट कर लें। बाकी इसके अलावा जब आप प्राइस भी देखते हैं तो उससे भी आपको अंदाज़ा हो जाता है कि ये जो हम आपको सिग्नल दे रहे हैं ये आपने करंट मार्केट प्राइस से ओपन करना है या फिर कोई Pending Order है। लेकिन अगर आप न्यू बीज़ हैं, आपको इतना नहीं समझ आती इसकी, तो आप बस ये याद कर लें कि जब भी हम पेयर के आगे ये लिखेंगे सेल स्टॉप या सेल लिमिट या बाय स्टॉप या बाय लिमिट, तो इसका मतलब ये है कि ये Pending Order है। अब हमने यहाँ पे देखें क्या बात कही, सबसे पहले हमने कहा कि G B P U S D को ओपन करें, ठीक है। अब आप गए अपना मार्केट वॉच में, ये मार्केट वॉच होता है, कंट्रोल एम इसकी शॉर्ट की भी है। उसके बाद यहाँ पर आपने वो पेयर ओपन करना है जो हमने कहा था, G B P U S D को आपने यहाँ से फाइंड करना है, G B P G B P G B P U S D, ये रहा, राइट क्लिक करा, इस पर चार्ट विंडो ओपन करी, यहाँ से अपना मैंने टेम्पलेट लगवा लिया, अब fxf एनालिसिस। अब यहाँ पर देखें आ, हमने कहा कि पेयर ओपन करो G B P U S D का, वो हमने ओपन कर दिया। अब हमने क्या कहा, सेल स्टॉप लगाओ, किस प्राइस से, इस प्राइस से, ठीक है। ये हमने प्राइस कॉपी कर ली और यहाँ पर अपने MT4 में बड़ा सिंपल है Pending Order लगाना। अभी Pending Order के लिए आपने क्या करना है, आपको वन क्लिक ट्रेडिंग का यहाँ पर काम नहीं है, आपने जाना है सिंपली इस न्यू ऑर्डर पे, ये विंडोज़ के नीचे दिख रहा है न्यू ऑर्डर, इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ से आपने अपना लॉट साइज़ रखना है कि यार आपको किस लॉट से ट्रेड करनी है। I am comfortable with zero one ten, तो मैं यही सिलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर। और इसके बाद टाइप में यहाँ पे क्या है, Market Execution, जो हमने पहला अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट किया था ये वाला यूएसडी कैड का, वो था हमारा Market Execution. बट अभी जो हम ऑर्डर एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं, ये है Pending Order. तो हमने यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेन्यू में क्या सेलेक्ट कर देना है, Pending Order, ठीक है। यानी कि G B P U S D का पेयर है, ज़ीरो पॉइंट टेन की यहाँ पे लॉट साइज़ है और हमारा टाइप क्या है इस ऑर्डर का, Pending Order. अब हमने करना क्या है, टाइप में नीचे वाली टाइप में क्या सेलेक्ट करना है, हम दोबारा अपना व्हाट्सएप ऑन करेंगे और हमने देखा है क्या सेल स्टॉप करना है, ठीक है ना, लिखा हुआ दिख रहा है यहाँ पे सेल स्टॉप। तो हमने यहाँ पर टाइप में लिख देना है, सॉरी सिलेक्ट कर देना है सेल स्टॉप, ठीक है। किस प्राइस से, प्राइस क्या है भाई, ये प्राइस है, कॉपी करा और यहाँ पर पेस्ट कर दिया, ठीक है। स्टॉप लॉस क्या रखना है, दोबारा व्हाट्सएप ऑन करा, देखा भाई स्टॉप लॉस की हमने प्राइस ये दी हुई है। एसएल का मतलब गाइस स्टॉप लॉस होता है, टीपी का मतलब Take Profit होता है, मैं आपको फिर से बता देता हूँ। स्टॉप लॉस हमने यहाँ से कॉपी करा, हम गए अपने एक्सएम के MT4 पे, यहाँ पर स्टॉप लॉस हमने पेस्ट कर दिया। उसके बाद दोबारा व्हाट्सएप पे आए, अपना Take Profit का प्राइस देखने, ये रहा भाई हमारा Take Profit का प्राइस, यहाँ पर हमने Take Profit पेस्ट कर दिया। अब हमने यहाँ पर प्लेस के बटन पे क्लिक करना है तो हमारा Pending Order लग जाएगा। ये देखें ये आ गया Pending Order. अब ये G B P U S D का पेयर है, ठीक है। अब ये देखें G B P U S D का पेयर है, मार्केट अभी चल रही है यहाँ पर। मार्केट जैसे ही डाउन आएगी अपने इस सेल स्टॉप वाले लेवल पर, इसका आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, यानी यहाँ से आपकी ट्रेड रन हो जाएगी और उसके बाद आपका स्टॉप लॉस ये होगा और आपका Take Profit ये होगा। यानी मार्केट जब इतनी आपके फेवर में आएगी तो ऑटोमेटिक क्लोज हो जाए और अगर यहाँ जाए तो स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाए, ठीक है। ये होता है गाइज आपका Pending Order. अच्छा, मैं एक और ज़रूरी चीज़ आपको बताना चाहता हूँ गाइज़, बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि भाई सेल स्टॉप और सेल लिमिट में क्या फ़र्क है या फिर बाय स्टॉप और बाय लिमिट में क्या फ़र्क है। तो अब ये देखें, जो हमने यहाँ पर अभी ऑर्डर लगाया है ये है सेल स्टॉप का। सेल स्टॉप का मतलब ये है कि जहाँ भी मार्केट चल रही है, जिस प्राइस पर भी चल रही है, वहाँ से जब मार्केट डाउन आए और हमारे आ, जो हमने अपना प्राइस रखा है जहाँ से हम एंट्री लेना चाहते हैं, तो वहाँ तक जब ये डाउन आ जाए तो आप इसका ऑर्डर ऑटोमेटिक जो है एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए। आ, मतलब ये कि जब भी मार्केट ऊपर हो और आप चाह रहे हो, मतलब आपकी जो भी प्रिडिक्शन है, जो भी स्ट्रेटजी है, आपकी प्रिडिक्शन के मुताबिक आपको ऐसा लग रहा है कि अगर मार्केट यहाँ से इतनी डाउन आ जाती है तो ये मज़ीद और डाउन जाएगी, ठीक है। Pending Order इस तरह से लगा सकते हैं कि Pending Order टाइप में आपने रख देना है सेल स्टॉप, यानी कि मार्केट जब इस लेवल तक डाउन आ जाए तो मेरा ऑर्डर खुद ब खुद एग्जीक्यूट हो जाए, ठीक है। अब सेम यही चीज़ सेल लिमिट के साथ भी है। सेल लिमिट में क्या होता है, मार्केट अभी चल रही है इस प्राइस पर, ठीक है, 1.302 पर चल रही है अभी मार्केट। अब आपको अगर ऐसा लग रहा है आपके प्रिडिक्शन के मुताबिक कि मार्केट अगर ना इतनी ऊपर और चले जाए, यहाँ से अगर मार्केट इतनी ऊपर और चले जाए तो ये जो है ना उसके बाद जाने के बाद यहाँ से ये सेल आएगी, ठीक है।
तो अब आपको अगर ऐसा लगता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी और उसके बाद इस लेवल पर आने के बाद मार्केट डाउन आएगी, तो यहाँ पर आप अपना सेल लिमिट लगा सकते हैं। अब जैसे ही मार्केट यहाँ से इस लेवल तक जाएगी आपका सेल का ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और अगर आपकी प्रेडिक्शन ठीक रही या फिर अगर मार्केट ने वाकई यहाँ से डाउन आना था तो आपको यहाँ से प्रॉफिट होगा। तो ये डिफरेंस होता है गाइस सेल स्टॉप और सेल लिमिट में, ठीक है। बाई के साथ भी यही है, buy limit buy buy stop में भी सेम यही चीज़ है जो मैंने आपको सेल के साथ एक्सप्लेन करी है। अब गाइस चलते हैं Trailing Stop की तरफ। मैंने आपको Market Execution भी बता दिया, मैंने आपको Pending Order भी बता दिया, मैंने आपको बाय लिमिट और बाय स्टॉप के दरमियान डिफरेंस भी बता दिया है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि Trailing Stop क्या चीज़ है गाइस। अब गाइस मैं आपको बताने लगा हूँ Trailing Stop के बारे में कि Trailing Stop क्या चीज़ है, उससे आप प्रॉफिट कितना कमा सकते हैं। मतलब कि एक हम जो आपको एक कोई चीज़ बताते हैं कि कोई सिग्नल देते हैं कि भाई यहाँ से ये लेकर आप यहाँ तक बाय कर लें और अपना Take Profit ये रख लें, तो उससे भी ज़्यादा आप किस तरह से अर्न कर सकते हैं। अब ये देखें, अब मेरी ये पोजीशन है A U D C A D sell है। ये मेरा एक ओल्ड अकाउंट है, बहुत ओल्ड अकाउंट है, इस पर पता नहीं कब से ये ऑर्डर एग्जीक्यूट है, मुझे खुद भी नहीं पता। अब फ़िलहाल ये है कि ये डेमो अकाउंट है एक्चुअली, ये प्रॉफिट में तो है लेकिन काफ़ी कम प्रॉफिट है। अब Trailing Stop जो लगता है वो मिनिमम सोलह पिप्स पे लगता है, ठीक है। अब ये प्रॉफिट में तो है लेकिन जस्ट ये चौदह पंद्रह डॉलर प्रॉफिट में। खैर मैं ट्राई करता हूँ अगर इस पर stop loss sorry trailing stop अगर लग सका तो। अब देखें Trailing Stop लगाते किस तरह हैं। जब हम ग्रुप में कहते हैं ना कि चीज़ चीज़ पर Trailing Stop लगा लो, अब अगर हम कहते हैं कि भाई पच्चीस पिप का Trailing Stop लगाओ, चलो अब हम जो है नेक्स्ट टाइम से अपने ग्रुप में जब भी Trailing Stop को कहेंगे तो हम वहाँ पे पॉइंट्स मेंशन करेंगे, ना कि पिप्स, ठीक है। अगर पच्चीस पिप्स का हमें Trailing Stop लगवाना होगा तो हम कहेंगे कि भाई अपना Trailing Stop टू फिफ्टी पॉइंट्स का सेट कर दें ताकि आपको और ज़्यादा आसानी हो। अब क्या करना है आपने Trailing Stop के लिए, जिस पेयर पे हम कहें Trailing Stop लगाने, आपने यहाँ पर राइट क्लिक करना है। वैसे तो आप कोशिश ये क्या करें, आप हमारे नोटिफिकेशन का वेट ना करें, बल्कि जैसे ही आपको दिखे ना कि पोजीशन जो है प्रॉफिट में जा रही है और पोजीशन थर्टी पिप्स प्रॉफिट में आ गई, एटलीस्ट थर्टी पिप्स जब पोजीशन प्रॉफिट में आ जाए, आपने खुद ब खुद, भले हम आपको बताएं या ना बताएं, आपने थर्टी पिप्स प्रॉफिट में आते ही Trailing Stop लगा लेना है बीस से पच्चीस पिप्स का, ठीक है। अब बीस से पच्चीस पिप्स का Trailing Stop किस तरह लगाते हैं, यहाँ पर आपने राइट क्लिक करा जिस पेयर पे आपने लगाना है, जैसे अगर ये तो खैर नहीं है थर्टी पिप्स प्रॉफिट में, लेकिन अगर ये थर्टी पिप्स प्रॉफिट में है और आप इसमें बीस से पच्चीस पिप्स का Trailing Stop लगाना चाहते हैं तो जस्ट आप इस पर राइट क्लिक करें, यहाँ से जाएँ Trailing Stop में। इस Trailing Stop में देखें कुछ वैल्यूज़ आती हैं, यहाँ से आपने इन सबको छोड़ देना है और यहाँ कस्टम पे जाना है, ठीक है। मैं दोबारा से बता रहा हूँ, आपने राइट क्लिक करना है अपने उस पेयर पे जिस पे आपने Trailing Stop लगाना है और यहाँ से Trailing Stop में जाकर यहाँ से आपने कस्टम पर क्लिक कर देना है। अब इस कस्टम पर ये आपसे चीज़ पूछ रहा है, ये देखें यहाँ पर बता भी रहा है कि भाई कम अज़ कम भी Trailing Stop आपका एक सौ साठ पॉइंट्स का लगेगा, जो कि यानी सोलह पिप्स का है, थ्री डिजिट है यहाँ पर, आप शुरू के दो डिजिट्स को देखें। अब यहाँ पर मैं Trailing Stop देखता हूँ अगर सोलह का लग सका तो।
ये देखिए अब मेरा यहाँ पे 16 का Trailing Stop लग गया है। अब ये देखिए गाइस, अब ये रहा मेरा स्टॉप लॉस, यहाँ से मैंने मार्केट को सेल किया है। अब यहाँ पर मैंने इसको सेल करा हुआ है, यानी कि जितना ज़्यादा डाउन आएगी उतना मुझे यहाँ से प्रॉफिट होगा। अब Trailing Stop का फ़ायदा क्या होता है, मतलब आपने लगा तो लिया लेकिन इसका फ़ायदा क्या है। अब इसका फ़ायदा ये है कि अब ये देखें स्टॉप लॉस कहाँ आ गया, आपने यहाँ से एंट्री ली और इसी से नीचे स्टॉप लॉस आ गया। अब देखें गाइस Trailing Stop से हमें फ़ायदा कैसा होता है, ये गौर से समझिएगा, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। अब ये देखें मार्केट अभी चल रही है इस जगह पर, ठीक है। अब अगर यहाँ पर देखें मार्केट इस प्राइस पे चल रही है और आपने अगर अपना 20 से 25 पिप्स का Trailing Stop लगाया हुआ है, तो खैर मैंने 16 पिप्स का जस्ट लगाया है, आपने कम से कम भी 20 से 25 पिप का लगाना है। उसके बाद अब इससे फ़ायदा ये होगा कि जैसे जैसे मार्केट नीचे आएगी ना, ये स्टॉप लॉस, ये बेसिकली स्टॉप लॉस होता है आपका, ये Trailing Stop, ये स्टॉप लॉस भी इसके साथ ऑटोमेटिक नीचे आता जाएगा। फिर आपकी पोजीशन और आपके फेवर में जाएगी और प्रॉफिट में आएगी, ये स्टॉप लॉस भी साथ साथ नीचे आता जाएगा, फिर ये और नीचे जाएगी, फिर ये और जो है इसके साथ साथ नीचे आता जाएगा। अब उसके बाद जब पोजीशन अगेंस्ट आपकी जानी शुरू होगी और अपने स्टॉप लॉस लाइन तक आ जाएगी, आपका ऑर्डर जो है ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगा और आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट हो जाएगा, ठीक है। अब इससे फ़ायदा क्या हुआ, अब इससे फ़ायदा ये हुआ कि जब मार्केट डाउन आ रही थी, अब आप लोग डर रहे होते हो जब हम कहते हैं कि भाई अपना पोजीशन जो है होल्ड करो, क्लोज़ करो, ये आपकी चॉइस है। अब आप कहते हो यार मैं क्लोज़ कर दूँ तो मुझे जस्ट थर्टी पिप्स अर्न होंगे, लेकिन अगर मैं इसको चलने दूँ तो हो सकता है कि जो आपका टारगेट है यानी 100 का, 150 का, 200 पिप्स का, वो मुझे अर्न हो सकता है। लेकिन आप घबरा भी रहे होते हो यार क्या पता मैं ज़्यादा लालच करूँ 100 पिप्स के लिए और पता चला यार पोजीशन मेरी स्टॉप लॉस हिट कर दे और मैं जो जो 30 पिप्स मिल रहा है वो भी हाथ से निकल जाए। भले आपका स्टॉप लॉस ना हो, ब्रेक इवन हो, लेकिन फ़ायदा क्या, आप ट्रेड करने आए तो आप ब्रेक इवन के लिए तो यहाँ नहीं आए, आपको चाहिए प्रॉफिट, भले कम हो लेकिन आपको प्रॉफिट चाहिए। तो ये जो Trailing Stop वाली जो टेक्निक है ये आपको प्रॉफिट दिलाएगी और जितना नहीं मिलना था उससे भी ज़्यादा दिला देगी। अब जैसे जैसे पोजीशन डाउन आ जाए, अब जैसे हम कहेंगे ना क्लोज और होल्ड योर चॉइस, आपने क्या कर देना है, अपने जो भी आप प्रॉफिट में चल रहे हैं, अगर यहाँ पर आपकी ट्रेड इस जगह पर प्रॉफिट में है थर्टी पिप्स, तो आप इससे पीछे का पच्चीस या बीस पिप्स का प्रॉफिट जो है आप अपना सॉरी Trailing Stop लगा दें। अब उससे क्या होगा कि आपका जो है पाँच से दस पिप ना आपके बुक हो जाएंगे। पाँच से दस पिप्स, अब भले स्टॉप लॉस भी हिट हो जाए तब भी आपको पाँच से दस पिप प्रॉफिट होना है। लेकिन अगर पोजीशन और आपके फेवर में जाते रहती है तो वो स्टॉप लॉस और आगे जाता जाएगा और आगे आता जाएगा। अब जैसे ही फॉर एग्जांपल अगर आपका थर्टी पिप्स प्रॉफिट में है पोजीशन, आप अपना बीस से पच्चीस पिप्स का Trailing Stop लगा दें। अब अगर आपकी पोजीशन साठ पिप्स पर प्रॉफिट में चल रही है तो आप उस पर तीस से पैंतीस पिप का Trailing Stop लगा दें। अब अगर आपकी पोजीशन और चलते चलते वन हंड्रेड पिप्स पे आ गई तो अब जो है आप अपना चालीस से पैंतालीस पिप्स तक का Trailing Stop लगा दें, ठीक है। अब इसी तरह से जब 130 पिप्स प्रॉफिट में आपकी पोजीशन चले जाती है तो आप 50 से 55 पिप का अपना Trailing Stop लगा दें, जिससे आप ये समझ लें आपको अस्सी से लेके पिचासी पिप्स तक आपको प्रॉफिट मिलना होगा, ठीक है, वो बुक हो चुके हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको Trailing Stop समझ में आ गया होगा। अभी भी अगर आपको Trailing Stop समझ में नहीं आया तो आप काइंडली हमसे पूछें, हम आपको पर्सनली कॉल वगैरह करके भी एक्सप्लेन कर देंगे। और दूसरी बात यह कि अब जैसे ही हम कहते हैं Trailing Stop का, आपने जस्ट राइट क्लिक करना है, Trailing Stop पर जाना है या कस्टम पे जाना है। जितना हमने Trailing Stop बोला हो, पच्चीस का बोला हो, तीस पिप का बोला हो, या हमने आपको पचास पिप का कहा हो, पचास पिप का कहेंगे तो आपने यूँ करना है, आपने पचास नहीं लिखना, यहाँ पॉइंट्स होते हैं, ये देखिए पॉइंट्स है, पिप्स नहीं है। यहाँ पर आपने पाँच सौ लिखना, पाँच सौ का मतलब पचास पॉइंट, शुरू के दो डिजिट देखें, यहाँ पे ओके करेंगे आपका पचास पिप का जो है Trailing Stop लग जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी और अब आपको हमारे वीआईपी ग्रुप के सिग्नल्स फॉलो करने में और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। और अभी हमारी जो अल्हम्दुलिल्लाह एक और पोजीशन है यूएसडी जेपीवाई की, वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह थ्री हंड्रेड पिप्स प्रॉफिट में चल रही है, उस पर भी हमने Trailing Stop लगवाया हुआ है। और बाकी भी जो हम न्यू सिग्नल्स देंगे आपने इसी तरह से फॉलो करना है। अगर Pending Order है तो Pending Order लगाना है, Market Execution है तो आपने करंट मार्केट प्राइस से पोजीशन ओपन कर देनी है वन क्लिक ट्रेडिंग के मदद से। और अगर आपने Trailing Stop का हम कहते हैं तो आपने Trailing Stop इसी तरह से लगाना है। अगर नहीं समझ आता दोबारा वीडियो वॉच करें, आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन हो जाएंगी, क्योंकि मैंने बड़ी कोशिश करी है कि आपको एक एक चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन की जाए। और अगर फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप हमारे fxforever dot com के लाइव चैट में पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में पूछ सकते हैं, या फिर आप हमसे स्काइप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। सो गाइस अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जिसमें मैंने आपको कुछ स्ट्रैटेजी बतानी है। ख़ास तौर पे एक हमारे फॉलोअर हैं, एक हमारे चैनल के सब्सक्राइबर हैं, वो काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मैकडी पर उनको सिखाया जाए, मैकडी का इंडिकेटर किस तरह यूज़ करते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मैं उसी पर बनाऊंगा। तो गाइस अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।